Jai mata di आप सभी को। Maa Adishakti meditation kendra में आप सभी का स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक ये है कि आ, क्या साधना से सबको सफलता मिलती है? हम जो साधना करते हैं, हम जो मेडिटेशन कर रहे हैं, क्या उससे सबको सफलता मिलेगी जिसने पूरा प्रोसीजर फॉलो किया है? आंसर है नहीं। हो सकता है उन लोगों को ना मिले जो आज पहली बार माला उठा रहे हैं या जिन्होंने पहली बार माला उठाई। ऐसा ही होता है कि अगर आप पहली बार माला उठा रहे हो, आपने पहले कभी कोई भी जाप नहीं किया है, तो आपकी बॉडी में जाप, ऊर्जा उस हिसाब से नहीं होगी कि आपको अगर आपकी सिद्धि की कामना है तो वो मिले, क्योंकि हर लोगों की सिद्धि की कामना नहीं होती। इनफैक्ट हम लोगों को भी यही कामना रखनी चाहिए कि उस भगवान की जिसकी हम साधना कर रहे हैं, उस भगवान की हमें कृपा प्राप्त हो, उनकी हम शरण में रहें, या फिर उनके स्वप्न दर्शन हो, या हमें मोक्ष मिले, मुक्ति मिले। इसी की कामना के साथ हमें हमेशा उनका नाम जपना चाहिए, किसी सिद्धि की कामना से कभी भी नहीं। या फिर मांगना भी चाहते हो तो वो एक अलग रीजन है कि आपको क्यों चाहिए, क्योंकि काफी लोगों को लोक कल्याण करना होता है, जन कल्याण करना होता है, या फिर किन्हीं लोगों के पीछे आ, कुछ गलत लोग पड़ जाते हैं जो उनका हार्म करना चाहते हैं, उन पे गलत गलत चीजें कर रहे हैं, राइट? आप लोग जानते ही हो। तो उन लोगों के लिए एक डिफरेंट केस है, बट हम एक आम इंसान के लिए बात करें तो ऐसा रहता है, उसे मुक्ति, मुक्ति, मोक्ष ये सब कुछ प्राप्त मिल जाए, आशीर्वाद मिल जाए, स्वप्न में दर्शन हो जाए, उसकी कृपा मिल जाए, इतना ही काफी होता है, राइट? नाउ सिद्धि भी नहीं मिलती एकदम से अगर आपने आज ही माला उठा ली तो। नाउ इसका रीजन भी है, क्यों नहीं? क्योंकि अभी उस हिसाब से आपका ऑरा नहीं है, आपकी बॉडी में जाप नहीं है, तो कैसे आपको मिल सकती है? इसीलिए जिस जहां से मैं जुड़ा हूं प्रीतम धाम से, तो उन्होंने हमें हमेशा यही सिखाया है। सबसे पहले आते ही उन्होंने बोला ये ओम नमः शिवाय ओम मंत्र है, इसको जपना स्टार्ट कर दो, और बोला सौ माला एक दिन में। ना मेरे लिए ये थोड़ा सा डिफिकल्ट था बिकॉज जिसने अभी तक एक भी माला नहीं उठाई हुई, सो सुन के उसको लगेगा कि दिस इज लाइक बहुत मुश्किल है करना, राइट? क्योंकि सौ माला उठा के जप डालना नॉट ईजी। तो अब बोला तो एक्साइटमेंट थी, स्टार्ट करा। ऐसे करते करते मैंने जीरो से स्टार्ट किया था। दस दिन बाद जब मैंने चेक कराया तो बोला अभी भी बॉडी में जाप ही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो जाप लगना भी शुरू ही नहीं हुआ था और मैं सो कर भी नहीं रहा था एक्चुअल में। आई वाज जस्ट चेकिंग की देखते हैं, सो बोल दिया ना अब क्या बोलेंगे, देखा तो ऐसा था। लेकिन तब भी बॉडी में कोई नहीं आया। मैंने उसके बाद सीरियसली लेना स्टार्ट किया। कम से कम मेरे को तीन महीने लग गए थे अपना आ, एक देवी के स्वप्न के दर्शन के लिए और उनकी सिद्धि के लिए। तीन महीने मैंने कामना नहीं करी थी सिद्धि की, हम लोगों को सिर्फ थर्ड आई के लिए कॉन्सेंट्रेट करके जप कर रहे थे, बट मिलती है क्योंकि हमारी प्रोटेक्शन के लिए एक चीज तो भगवान देता ही है हमेशा, राइट? तो three month, two and half कहूंगा मैं, थ्री नहीं, टू एंड हाफ मंथ लग गए थे मुझको जीरो से स्टार्ट करने में और पहुंचने तक वहां तक। उसके बाद अगर मैं कोई ग्यारह दिन या इक्कीस दिन की करूंगा तो ऑब्वियसली मुझे उसका फल प्राप्त होगा, या जो भी आप चाह रहे हो वो प्राप्त होगा। बट अगर कोई एकदम से न्यू बिगनर है, आज तक माला नहीं उठाई और एकदम से माला उठाएगा, उसको कभी भी सिद्धि बहुत कम चांसेस हैं, हो सकता है 41 डेज़ वाली कोई कर रहा हो और बहुत ज़्यादा जाप कर रहा हो तो मिल सकता है। बट ये दिवाली वाले हो गए दो दिन 11 days 21 days 31 days even 41 days भी मैं ये नहीं बोलूँगा कि 100 परसेंट हम श्योर है। ये ज़रूर हो सकता है कि आपको उन भगवान की तरंग प्राप्त हो, उनका आशीर्वाद प्राप्त हो, बट सिद्धि थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, राइट। अभी हम लोग इसके अलावा कुंडलिनी पे भी बात करेंगे, क्योंकि कुंडलिनी भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप आध्यात्मिक है, आपको पता होगा कुंडलिनी शक्ति क्या होती है। सेवन चक्रास होते हैं और ये चक्रास के बारे में हम हर एक एक चक्रा के बारे में डिटेल में बात करेंगे आगे, और साथ ही में ट्राई करेंगे कि लास्ट में एक समरी भी दें। तो आप कमेंट में बताना अगर आपको ये टॉपिक पे वीडियोस चाहिए हो तो। तो ये सारी बात हम आ गई। अब डिपेंड करता है हम लोगों को सबसे पहले ना, सबसे पहले ओम नमः शिवाय ही जाप को पकाना चाहिए। इसके पीछे रीजन है, शिव सबके गुरु हैं। आप कोई भी भगवान उठाओ, माता दुर्गा ले लो, माता काली ले लो, राइट, या फिर अगर आप किसी की भी साधना कर रहे हो, इनफैक्ट आप विष्णु भगवान के भी मंत्र जपोगे तो विष्णु भगवान भी शिव के जपते हैं, राइट, शिव भी विष्णु के जपते हैं, वो दोनों एक दूसरे के आराध्य हैं। वैसे ही विष्णु शिव भगवान को हम लोगों ने स्टार्टिंग में, क्योंकि जिनके गुरु नहीं है वो शिव को गुरु बना के ओम नमः शिवाय मंत्र को एज अ गुरु मंत्र रेडी कर सकते हैं, और ये बहुत अच्छा रहता है। एक और पैटर्न आपने देखा होगा, हाँ, प्रीतम धाम से रिलेटेड या फिर मुझसे रिलेटेड जो चीज़ें हैं कि फर्स्ट और लास्ट में हम लोग ओम लगाते हैं। मुझे भी यही सिखाया है मेरे, जहाँ से मैं सीखता हूँ, जो मेरे गुरु हैं उन्होंने, प्रीतम भैया ने, कि फर्स्ट और लास्ट में ओम लगाना तो बहुत अच्छा रहता है। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि क्यों लगाते हैं। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you so much for watching and Jai mata di.